अब हम डिस्कस करेंगे कि जब हम मुक्तलिफ डेटा सेट्स को हमारे पास आ गए अब हम उनका अनेलेसिस कैसे स्टार्ट करेंगे अनेलेसिस करने के लिए जाहर है हमें कम्प्यूटर में मुक्तलिफ एप्लिकेशन चाही होती है बिलकुल उसी तरीके से जब हमारे पास मॉबाइल है और मॉबाइल में हमने कोई खास एक्शन परफॉर्म करना है लाइक हमने किसी दोस्ते बात करनी है तो हमें फून वली application जो है वो on करनी पड़ेगी या WhatsApp की application अं करनी पड़ेगी अगर हमने कोई game खेलनी है तो हमें game वली application अं करनी पड़ेगी तो इसी तरीके से जब हम computer में हमारे पास data मौझूद है और हम analysis करना चाहते हैं नहीं, billions के हिसाब से application मौझूद हैं, जो मुख्तलिफ analysis हमारे लिए perform कर रही है, यह जो applications हैं, कुछ बहुत आसान हैं, ठीकना, कुछ ठीकने के हिसाब से मुश्किल हैं, कि हमें उसके लिए पहले बहुत कुछ ठीकना पड़ता है, कुछ application free है, कुछ application हमें पैसे दे के खरीद नहीं पड़ती हैं, कुछ application क्या इस्तमाल पाकिस्तान में बहुत आम है, कुछ application पाकिस्तान में लोगों ने नाम भी नहीं सुना हुआ, मैं पाकिस्तान का जिकर इस वजह से कर रहा हूं, कि जब हम कोई analysis करने लगते हैं, और कोई खास application यूज़ करते हैं, तो अगर हमारे client को ये पता ही नहीं है, कि मैं किस application में इसका analysis कर रहा हूं, तो हमें अपनी बात समझाना उसको जरा मुश्किल हो जाए, अच्छा, by the way, कि बहुत सारी application ऐसी हैं, जिसका आपको पहले से पता है, हमारे पास Microsoft Office मौझूद है, Microsoft Office की बात जब बात जब करते हैं, तो उसके मु application है, जिनको आपको पहले से पता है, अगर हमने कोई document compose करना होता है, तो हम आम तोर के उपर Microsoft Word में आते हैं, अगर हमें कोई थोटा मोटा analysis करना है, कोई जमा तफरीक करनी है, कोई accounting system develop करना है, तो उसके लिए हम आम तोर के उपर Excel यूज़ करते हैं, similarly, अगर कोई presentation करनी है, तो PowerPoint यूज़ करते हैं, ये वो आम application है, जो हम यूज़ करते हैं, और हर application का एक area है, हम document compose करने के लिए PowerPoint को यूज़ नहीं कर सकते हैं, Excel को यूज़ नहीं कर सकते हैं, similarly, जब हमने कोई जमा तफरीक का काम करना है, कोई accounting system develop करना है, या कोई और analysis करना है, तो हम Excel को यूज़ करते हैं, हम word को use नहीं कर सकते हैं, तो ये area जो है, ये काफी classified है, कि हम कौन सी application किस काम के लिए use करते हैं, तो हम एक step आगे बढ़ते हैं, हम उस analysis की तरफ आते हैं, analysis में जाने से पहले, अभी आपके सामने मैंने नाम लिया Microsoft Office, जब हमने Microsoft Office में कोई काम करना होता है, या या उसकी कोई application यूज करनी है, Microsoft Word यूज करना है, या Excel यूज करनी है, तो सबसे पहले हमें अपने computer में उसको install करना पड़ता है, install नहीं करेंगे, हम उसको use नहीं कर सकते, अच्छा, ये application, आप सब को पता है, ये free नहीं है, you have to purchase them, अच्छा, जब purchase की बात होती है, तो इसका म परचेस करके कहीं से और फिर अपने computer में install करना पड़ेगा, या किसी ऐसी जगा पर जाना पड़ेगा, जहां पर ये application पहले से installed है, तो installation is a compulsory requirement to use Microsoft Office, जब Microsoft Office के इलावा भी बहुत सारे office की production या office की application मौझूद, बहुत popular एक application है, जिसे हम Google Office कहते हैं, यानि Google ने भी Microsoft Office की तरह का एक environment develop किया हुआ है, उसी तरह की application गूगल भी provide कर रहा है, लेकिन मज़े की बात ये है कि ये application के लिए आपको पैसे नहीं देने पड़ते हैं, ये paid नहीं है, ये free है application, यानि अगर आपने कोई document compose करना है और आपको एक ऐसा environment चाहिए, एक ऐसी application चाहिए, जिस पे आप वो उसको compose कर सके, तो उसके लिए आपको अपने computer में ना तो कुछ install करना पड़ेगा और ना ही आपको कोई पैसे देने पड़ेंगे, जहां से आप ये application खरीद के अपने computer में install करना है, तो Google Office की जो सबसे बड़ी merit वो ये है कि आपको इसको install नहीं क करना पड़ता, तो जाहिर हमें इसको खरीदना भी नहीं पड़ता, किसी ऐसी जगह पे जाना भी नहीं पड़ता, कि जहां पे हम इसको use कर सके, अच्छा, कैसे इसको use करेंगे, इसके लिए सिर्फ दो requirement, Google Office को use करने के लिए सिर्फ दो requirement, पहली requirement, आपके पास internet होना चाहिए, अच्छा, Google के account का कैसे पता चलेगा, आम तोर के उपर, जब हम अपना email address बनाते हैं, और जो के हम हर जगह use करने के लिए बना लेते हैं, उसके लिए एक application मौझूद है, Gmail, ये Gmail basically Google mail का abbreviation है, और वहीं से हमारे पास आती है, तो अगर आपके पास Gmail का account मौझूद है तो इसका दूसरा मतलब ये है कि आपके पास Google का account मौझूद है, तो जो दो requirement की मैं बात कर रहा हूँ, वो यहीं हैं कि हमारे पास internet होना चाहिए, और दूसरे नबर के ओपर हमारे पास Google का account in the form of a Gmail address होना चाहिए, अगर ये दो चीज़े हैं, तो हम Google का office या Google के component जो के मिलत से जुलते हैं, word से, excel से और powerpoint से और इसके इलावा भी कुछ component मौझूद हैं, उनको हम use कर सकते हैं free of cost, हमें किसी जगह पर जाने की जरूरत नहीं है, हमें कोई license लेने की जरूरत नहीं, कोई पैसे देने की जरूरत नहीं है, these are all three for everyone, अच्छा, एक और खुबी Google office की बहु बहुत important भी हो जाती है, अगर मैं Microsoft का office use कर रहा हूँ, और मैंने एक document compose किया है, और वो document मैंने अपने एक दोस्त को देना है, या अपने पास save रखते हैं, किसी और computer में काम करने के लिए, तो मुझे उसको save करने के लिए, एक USB stick या कोई additional memory resource चाहिए, memory source चाहिए, आम तोर प जाते हैं, एक computer से, जब हम दूसरे computer में जाते हैं, अक्सर हमें शकायत होती है, कि एक computer के viruses दूसरे computer में shift हो जाते हैं, और USB आम तोर के उपर हम avoid करते हैं, use करना analysis के environment में, क्योंकि वो viruses का गढ़ होती है, उसमें बेतहाशा viruses होते हैं, कहीं पे भी आप use करना, so Microsoft Word में USB को use कर जाते हैं, जबके Google के office में ऐसी कोई requirement थी, आपने एक document अगर compose किया है, और अगर आप अपने दोस्त के साथ, पने किसी और colleague के साथ, वो share करना चाहते हैं, तो उसमें लिए आपको USB stick की बिल्कु जरूरत नहीं है, आप बिल्कु उसको दूसरे तरीके से share कर सकते हैं, अभी में आपको बताऊंगा भी, अच्छा, मेरा यहां पे मतलब हर्गिस नहीं है, कि Microsoft Office की कोई बुराई कर रहा हूँ, Microsoft Office की जो merits है, वो बिल्कु डिफरेंट है, उसकी जो supremacy है, वो बिल्कु डिफरेंट ग्राउंट पे है, Google Analytics बहुत सारे ऐसे काम नहीं कर सकता, या Google Analytics की जो components ह हैं, वो बहुत सरे ऐसे टास्क परफॉर्म नहीं कर सकते, जो Microsoft Office बड़ी असानी के साथ कर लेता है, हम तफसील के साथ इनको discuss करेंगे, तो मैं यह जरूर कहूंगा, कि Microsoft Office और Google Office यह दो different environment हैं, हर एक की अपनी खुबियां और अपने demerits हैं, जो खुबी मुझे बहुत ज़ उसके लिए आपको ना तो कोई इसकी license पीस देनी पड़ती है, ना आपको किसी ऐसी जगह पर जाना पड़ता है, जहां पर वो Google Office इंस्टाल है, और ना ही आपको अपने computer की specification का ख्यार रखना पड़ता है, बड़ा simple computer भी office, Google Office इंस्टाल कर लेता है, Microsoft Office जब इंस्टाल करें तो कुछ RAM की requirement होती है, कुछ operating system की requirement होती है, बाज computer पे बड़ी असानी के साथ install हो जाता है, Microsoft Office बाज computer पे नहीं होता, Google Office में ऐसी कोई problem नहीं है, अब हम computer पे आते हैं, मैं आपको दिखा देता हूं कि हम इसको install, अपने computer में इस्तमाल कैसे करेंगे और इस पे काम करना कैसे तो यह जो ही आपका computer verify कर लेगा, कि आपका Gmail का account, Google का account okay है, यह इस किसम की screen आपके सामने open हो जाएगी, कुछ यह आपको उसके template दे देगा, documents के अगर आपने कोई resume develop करना है, अगर आपने कोई letter compose करना है, project proposal आपने compose करनी है, और एक blank document का आजाएगा, और similarly जो अगर आपने file कुछ पहले बनाई हुई है, तो उसकी एक list आपके सामने नीचे आजाएगी, क्योंकि मैं बहुत देर से Google Docs यूज़ कर रहा हूँ, तो यह एक बहुत लंबी सी list यहाँ पे मौजूद है, यहाँ पे case में, आपके computer में अगर आप साथ-साथ कर रहे हैं, तो यहाँ पे य ब्लैंक होगी, क्योंकि आपने पहले Google Docs यूज़ नहीं किया, हम एक blank document को on करते हैं, और जो ही इसको on किया, तो depending on the speed of the computer, एक environment आपके सामने open हो जाएगा, और यह तकरीबन वही environment है, जो हमें Microsoft Office या Microsoft Word प्रोवाइड करता है, उसी तरीके से यहाँ पे हम लिखना शुरू कर देंगे, और यह automatically इसको save कर रहा है, जो ही हम इसका यहाँ पे नाम रख लेंगे, वो automatically इसका नाम रखतेगा, और automatically इसको save करना चुरू करतेगा, अभी थोड़ी दिर पहले मैंने आप से discuss किया, कि यह automatically sharing भी हो जाती है, यह एक right upper corner के उपर share का button click मौजूद है, इसको जो ही हम click करेंगे, तो यह आप से require करेगा कि इस particular document को आप किसके साथ share करना चाहते है, आपने किसी दोस्त की और जाहर है वो दोस्त जिसके पास Gmail का address मौजूद है, उसी के साथ आप इसको share कर पाएंगे, किसी दूसरे के साथ इसको share नहीं कर पाएंगे, यह Google की है, यह Google की requirement है, और once यह आप उसका नाम लिखेंगे, automatically उसके computer में एक email चली जाएगी, जिससे उसको पता चल जाएगा कि एक document जो है, वो उसके साथ share हो गया, अच्छा, यह environment हम यह इस particular Google Docs को, हम बहुत सारी application में भी use करेंगे, बहुत सारे analysis में भी use करेंगे, अगले sessions में, तो उन session में हम इसको मजीद explore करेंगे, इस वकत तक के लिए मैं आपके सामने यही बताना चाह रहा था, या मेरी requirement यह है आपसे, कि आपको यह पता चल जाए कि Google Office या Google Docs को आप on अपने computers में कैसे करते हैं